सब्सक्राइब करिए Dhanu Ki Duniya यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकॉन दबा लें ताकि आगे आने वाले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें।
जय श्री राधे मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। बात करेंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग Dhanu rashi वाले जातकों के 4 September 2020 के दैनिक Rashifal के बारे में। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से। लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं यह उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि तुम अपने बारे में क्या सोचते हो। जानते हैं दोस्तों आज के पंचांग के बारे में। दिनांक रहेगा 4 September 2020, तिथि द्वितीया है जो दोपहर के दो बज के पच्चीस मिनट तक रहेगी। नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद है जो रात्रि के ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट तक चलने वाली है। पक्ष कृष्ण पक्ष चल रहा है। दिन आज का शुक्रवार रहेगा। सूर्योदय आज छः बजे होगा, वही सूर्यास्त छः बज के अड़तीस मिनट पे होगा। आज का जो चंद्रोदय है रात्रि के आठ बज के सात मिनट पे होगा, वही चंद्रास्त अगले दिन के सुबह के सात बज के सैंतीस मिनट पे। चंद्र राशि मीन रहने वाली है। ऋतु शरद ऋतु चल रही है। शक संवत 1942 सार्वरी चल रहा है। कली संवत 5122 है। विक्रम संवत 2077 है। दिन काल 12 घंटे सैंतीस मिनट इक्यावन सेकंड का होगा। मास अमांत भाद्रपद है। मास पूर्णिमांत भी अश्विनी है। शुभ समय और अशुभ समय जान लेते हैं। मित्रों आपका शुभ समय सुबह के नौ बज के तैंतालीस मिनट से दस बज के पैंतालीस मिनट सुबह तक चलने वाला है। वही अशुभ समय यानी कि दुष्ट मुहूर्त सुबह के आठ बज के बत्तीस मिनट से सुबह के नौ बज के बाईस मिनट तक रहेगा। आज का जो कंटक है दोपहर के एक बज के पैंतीस मिनट से दोपहर के दो बज के छब्बीस मिनट तक है। यमघंट संध्या के चार बज के सत्तावन मिनट से संध्या के पाँच बज के अड़तालीस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है सुबह के दस बज के चौवालीस मिनट से दोपहर के बारह बज के उन्नीस मिनट तक रहने वाला है। आज का जो कुलिक है सुबह के आठ बज के बाईस मिनट से सुबह के नौ बज के बाईस मिनट तक रहने वाला है। यमगंड दोपहर के तीन बज के उनतीस मिनट से संध्या के पाँच बज के तीन मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज का पश्चिम दिशा रहने वाला है। तो मित्रों ये रहा aaj ka panchang. वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो के अंत में आपका शुभ अंक, शुभ रंग और बुरी दिशा ये तीनों बताई गई है। चलिए जानते हैं आपके दिन के बारे में संक्षिप्त में, फिर जानेंगे पूरे विस्तार से। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। धन संपत्ति की बात करें तो उस लिहाज से दिन सामान्य से नीचे रहेगा। पारिवारिक जीवन जो है अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध बहुत ही अच्छा रहने वाला है। व्यवसाय की बात करें तो उस लिहाज से दिन आपका सामान्य रहेगा। वैवाहिक जीवन आपका अच्छा व्यतीत होने वाला है आज का। चलिए जानते हैं आपके दिन के बारे में पूरे विस्तार से। आज का दिन मौज मस्ती और आनंद से भरा रहने वाला है, क्योंकि आप जिंदगी को पूरी तरह जिएंगे। आपके पिता की कोई सलाह आज कार्य क्षेत्र में आपको धन लाभ करा सकती है।
आप अपने बच्चों से कुछ सबक सीख सकते हैं आज। उनकी मासूमियत और उनके आसपास के लोगों में स्नेह और उत्साह के बल पर औरों में बदलाव ला सकते हैं आप। कोई अच्छी खबर, जीवन साथी या प्रिय से मिला कोई संदेश आपके उत्साह को दोगुना कर देगा। यह उन उम्दा दिनों में से एक दिन है जब कार्यक्षेत्र में आप अच्छा महसूस करेंगे। आज आपके सहकर्मी आपके काम की तारीफ करेंगे और आपका बॉस भी आपसे काम से खुश होगा। कारोबारी भी आज कारोबार में मुनाफा कमा सकते हैं। अपना समय और ऊर्जा दूसरों की मदद करने में लगाएं, लेकिन ऐसे मामलों में पड़ने से बचें जिनसे आपका कोई लेना देना नहीं है। आज का दिन उन्नाद से घिरा रहने वाला है क्योंकि आप अपने जीवन साथी के साथ प्रेम के चरम का अनुभव करने वाले हैं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग नारंगी और सुनहरा है। पूरी दिशा दक्षिण है, दक्षिण दिशा में आज ना जाएं और निकलते हैं तो सावधानी के साथ निकलें। तो मित्रों, ये रहा आज का आपका Rashifal. उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें, कमेंट में जय श्री राधे जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री राधे। आज का दिन आपका मंगलमय बीते, शुभ बीते, अच्छा बीते, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे।